हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब Channel Educated भारत में। दोस्तों, आज 2 मार्च 2022 को जो ICAR का एग्ज़ाम हो रहा है उसकी सेकंड शिफ्ट भी हो गई है, उसके क्वेश्चंस आ गए हैं कुछ जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए, जो पेपर है वो ईजी टू मॉडरेट है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो मल्टीपल ऑप्शन में है। बार बार आपको कह रही हूँ, जो मल्टीपल ऑप्शन वाले क्वेश्चन है वो वर्ल्ड हिस्ट्री से और जियोग्राफी से पूछे जा रहे हैं, इसलिए आपको इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। और जो सिंपल क्वेश्चंस हैं, देखिए ईजी टू मॉडरेट का मतलब है कि कुछ ईजी क्वेश्चंस भी हैं, वो जो क्वेश्चन पता चले हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए, पहला क्वेश्चन पूछा गया है संताल विद्रोह और मुंडा विद्रोह के बारे में। ठीक है, संथाल और मुंडा विद्रोह ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये हमने पढ़ा है। अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है और आपका पेपर है तो आप जो मेरा जनजाति वाला वीडियो है वो जाकर देख लीजिए, वहाँ पे आपको सारे विद्रोह के बारे में पता चल जाएगा जो जनता जनजातियों के द्वारा किए गए हैं। देखिए, जैसे संताल विद्रोह है, संताल विद्रोह हमने देखा था, इसके नेतृत्व किसने किया था, हो सकता है ये क्वेश्चन पूछा गया हो, तो सिद्धो और कान्हो, सिद्धो और कान्हो नाम के दो भाई थे जिन्होंने इसका नेतृत्व किया था। कब? 1855-56 की ये बात है। अगर ईयर पूछा होगा तो 55-56 करेक्ट होगा, और अगर किसने नेतृत्व किया है तो दो भाई थे सिद्धो और कान्हो जिनके द्वारा नेतृत्व किया गया था। उसके बाद मुंडा विद्रोह आता है दोस्तों, तो मुंडा विद्रोह 1899 में स्टार्ट हुआ था बिरसा मुंडा के द्वारा। किसके द्वारा? बिरसा मुंडा के द्वारा ये स्टार्ट हुआ था। ये सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जनजाति वाले वीडियो में, जाकर ज़रूर देख लीजिए। देखिए, फिर एक क्वेश्चन आया है नाटो मेंबर के बारे में। अभी जो रूस और यूक्रेन के बीच चल रहा है, जो विद्रोह चल रहा है, जो युद्ध चल रहा है, उसमें नाटो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, उसकी वजह ही आप समझ लीजिए कि नाटो है। तो नाटो के बारे में क्वेश्चन पूछना बिल्कुल पक्की बात थी। तो हो सकता है या तो नाटो का फुल फॉर्म पूछा गया हो, या फिर नाटो के बारे में ये पूछा गया होगा कि इस, ये इसका आ, कब ये फाउंड हुआ है। ठीक है, तो कब हुआ है? 4 अप्रैल, ठीक है, 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना की गई है। ठीक है, ये पूछा गया होगा, या फिर शायद इसके मेंबर पूछे गए हैं, किसी ने बताया कि मेंबर पूछे हैं तो 30 मेंबर हैं नाटो में। ठीक है, और यूक्रेन का, यूक्रेन इसका सदस्य बनने के लिए ही आ, उसने बोला था 2017 में, तभी से रशिया और यूक्रेन के बीच बहुत प्रॉब्लम चल रही है। ये सारी जितना भी अभी करंट में चल रहा है ये सब आपको बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि पूछा जा रहा है। फिर देखिए रबी की फसल, दोस्तों अभी मैंने एग्रीकल्चर का एक वीडियो अपलोड किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, प्लीज़ वीडियो को देख लीजिए क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं गया है वीडियो का, इसलिए आप तक नहीं पहुंच पाया होगा। तो आप चैनल में जाके एग्रीकल्चर कृषि से रिलेटेड टॉप एटी एम सी क्यूज़ किए हैं मैंने, वो ज़रूर देख लीजिए। अब देखिए रबी की फसल, रबी की फसल के बारे में कुछ क्वेश्चन आया तो हो सकता है फसल दी गई हो और पूछा गया उनमें कौन सी रबी की फसल है, तो गेहूं, चना, राई, ये सब रबी की फसल होती है। ठीक है, फिर नकदी फसल से क्वेश्चन आया तो देखिए नकदी फसल क्या होती है, जो हम डायरेक्ट काटने के बाद सीधे बाजार में बेच सकते हैं, जैसे गन्ना, कपास, ये सब इन्हें कुछ तैयार करने की ज़रूरत नहीं होती। ऐसी जो फसल होती है वो नकदी फसल होती है। तो ये पूछा गया होगा कि इनमें से कौन सी नकदी फसल है, ठीक है, एक क्वेश्चन तो ये बनता है। उसके बाद फिर से हरित क्रांति का क्वेश्चन आया है। तो हरित क्रांति देखिए, अगर जनक कौन है तो नॉर्मन बोरलॉग हम देख चुके थे। अगर भारत में जनक पूछा जाएगा तो एम एस स्वामीनाथन हरित क्रांति के जनक हैं, ये याद रखना है। या फिर हो सकता है हरित क्रांति से क्वेश्चन आया हो कि ये सबसे पहले भारत में कब हुई है, ऐसा क्वेश्चन बन गया होगा तो 67 68 में हरित क्रांति हुई थी, ये भी याद रखना है। फिर नेक्स्ट है सरदार परियोजना किस नदी पर है ये पूछा गया है, तो नर्मदा नदी पर है। सरदार सरोवर परियोजना जो है वो नर्मदा नदी पे। अब देखिए रूसी क्रांति, रशियन क्रांति और रशियन रिवॉल्यूशन और अमेरिकन रिवॉल्यूशन, फ्रेंच रिवॉल्यूशन से बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं और सभी स्टूडेंट्स ने बताया कि मल्टीपल ऑप्शन क्वेश्चन यहीं से बन रहे हैं वर्ल्ड हिस्ट्री से। इसलिए बार बार आपको कह रही हूँ प्लेलिस्ट में जाकर वर्ल्ड हिस्ट्री के वीडियोस देख लीजिए, आपको डिटेल में समझ में आ जाएंगे और आप बहुत अच्छे से आंसर करके आएंगे। और देखिए क्या पूछा गया है, फ्रांसीसी क्रांति पूछी गई है। फिर सातवीं अनुसूची के बारे में पूछा गया, जो सेवन्थ शेड्यूल है उसके बारे में पूछा गया है, जिसमें हमारी संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची है उसके बारे में पूछा गया। देखिए पॉलिटी से बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं, आप देख रहे हैं कि हम कितने पॉलिटी के क्वेश्चंस देखते जा रहे हैं। सारे जितनी भी शिफ्ट हमने अभी तक देखी है सभी में पॉलिटी के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं। इनमें शायद ये ये सूची में कितने कितने विषय हैं, कितने सब्जेक्ट हैं इनके अंदर, ये क्वेश्चन पूछा गया है। फिर देखिए फिर आर्टिकल पूछा गया है पॉलिटी से ही, आर्टिकल 371 किससे रिलेटेड है, तो देखिए जो हमारे नॉर्थ ईस्ट स्टेट हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हैं उनको विशेष प्रावधान दिया गया है, उसी के बारे में आर्टिकल 371 में बताया गया है। फिर आर्टिकल 19 भी पूछा गया है, ये तो खैर सभी को पता होगा कि इसमें क्या दिया गया है, राइट टू फ्रीडम, कई बार हम ये पढ़ चुके हैं, राइट टू फ्रीडम 19 में दिया गया है, ठीक है। इसके बाद बी आर ओ के बारे में पूछा गया है। देखिए बी आर ओ क्या है, तो border road organisation, border road organisation है, ये भी अभी बहुत चर्चा में था, इसलिए इसके बारे में भी क्वेश्चंस बने हैं। शायद ये कब फाउंड हुआ ये पूछा गया होगा या फुल फॉर्म पूछा गया होगा, तो इस बारे में लेकिन क्वेश्चन आया है। फिर वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के बारे में पूछा गया है, तो ये देखिए इसके बारे में शायद ये पूछा गया होगा कि ये किसके द्वारा लागू किया गया था, तो 1878 में ये लागू किया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड लिटन के द्वारा, ठीक है। शायद ये क्वेश्चन बना होगा, ये सिर्फ इतना बताया कि इस बारे में कोई क्वेश्चन था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है, तो देखिए जो एग्रीकल्चर वाला वीडियो मैंने अपलोड किया उसमें आपको ये सब कुछ मिल जाएगा। जलोढ़ मिट्टी जो है वह सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी है। फिर ये ये सरदार परियोजना जो नर्मदा नदी पर है। फिर इसके अलावा पूछा गया है एनसीईआरटी के प्रेसिडेंट पूछे गए हैं, ठीक है, एनसीईआरटी के करंट प्रेसिडेंट कौन है, तो ये हैं डॉक्टर के एल श्रीमली, ठीक है, डॉक्टर के एल श्रीमली एनसीईआरटी के प्रेसिडेंट है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन भी करेंट के पूछे जा रहे हैं, तो आपको कम से कम सिक्स मंथ का करंट अफेयर्स तो बहुत अच्छे तरीके से आना चाहिए। अगर आपका आगे एग्जाम है तो सिक्स मंथ का करंट अफेयर्स फटाफट एक बार रिवाइज़ कर लीजिए, क्योंकि अब टाइम तो है नहीं ज़्यादा पढ़ने का, बट रिवाइज़ कीजिए। और देखिए सिडबी आया है, सिडबी मतलब कि इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन आया है। तो देखिए इकोनॉमिक्स का वीडियो भी मैंने आपके लिए डाला है, वन लाइनर क्वेश्चन डाले हैं। इसमें शायद आपको सिडबी का पूरा नाम पूछा होगा। सिडबी का पूरा नाम क्या है? तो small industry development bank of India SIDBI का पूरा नाम है। और ये पूछ लिया होगा कि इसका गठन कब हुआ है, ये कब आया है, तो 2 अप्रैल 1990 को, ठीक है, 2 अप्रैल 1990 को क्या हुआ था, इसकी स्थापना की गई थी सिडबी की। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आया है जन, जर्मन सिल्वर, ये साइंस से आया है, साइंस का क्वेश्चन है। ये तो किससे मिलकर बना होता है, किसका मिश्रण होता है, शायद ऐसा क्वेश्चन होगा। तो ये सभी को पता होगा, कॉपर, निकिल और जिंक से मिलकर बनता है जर्मन सिल्वर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। या कई बार ये तीन नाम दिए जाते हैं और सिल्वर दिया जाता है और पूछा जाता है इनमें से कौन सा उपयोग नहीं होता है जर्मन सिल्वर बनने में, तो सिल्वर ही उपयोग नहीं होता है क्योंकि कॉपर, निकिल और जिंक से बनता है जर्मन सिल्वर। इसके बाद हेपेटोलॉजी के बारे में पूछा गया है, हेपेटोलॉजी किसका विज्ञान है, तो ये लिवर से रिलेटेड विज्ञान है, ठीक है, लिवर ये भी हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद स्मॉलेस्ट ग्लैंड ग्लैंड के बारे में पूछा गया है, तो स्मॉलेस्ट ग्लैंड कौन सी है, तो पीनियल ग्लैंड। कौन सी पीनियल ग्लैंड सबसे छोटी ग्लैंड है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, तो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब देखिए डेज से रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं। World Hindi day, world Hindi day कब होता है, तो 10 जनवरी को होता है वर्ल्ड हिंदी डे। जबकि नेशनल साइंस डे कब होता है, अभी अभी गया है, 28 फरवरी को होता है। सी वी रमन का नाम आपने सुना ही होगा, ठीक है। इनकी उपलब्धि के कारण रमन इफेक्ट जिस दिन हुआ था उसी दिन इन्हें क्या मिला है, उसी दिन को हम क्या मनाते हैं, साइंस डे के रूप में मनाते हैं, ठीक है। तो 28 फैब आपको बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है। इसके अलावा आरबीसी की लाइफ पूछी गई है, तो आरबीसी की लाइफ 80 टू 120 डेज, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस के जितने वीडियो होंगे मेरे, उसमें आपने देखा होगा कि आरबीसी के बारे में मैंने बहुत कुछ पढ़ाया है, तो वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। फिर लिवर का वेट कितना होता है, तो 1.5 केजी समथिंग लिवर का वेट होता है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। अब देखिए जितने क्वेश्चन मुझे मिले वो, वो सारे क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिए हैं। दोस्तों जो एग्जाम है वो ईजी टू मॉडरेट है, बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। बार बार कह रही हूँ कि आपके जो टॉपिक हैं बस आप उसको डीपली पढ़ लीजिए, आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए, तो पेपर बिल्कुल भी टफ नहीं है, आप आसानी से कर सकते हैं पेपर को। बस जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन हैं वो बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, इसलिए बच्चों को ऐसा लग रहा है कि यूपीएससी लेवल का पेपर आ रहा है, लेकिन ये यूपीएससी लेवल का पेपर बिल्कुल भी नहीं है। ये पेपर जो है बस थोड़ा सा डीप पूछा जा रहा है क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म भरा है, कट ऑफ ऊपर जाना पक्का है, तो इसीलिए ऐसा टफ एग्ज़ाम रखा गया है दोस्तों, या रखा जा रहा है, जबकि टेंथ लेवल है फिर भी इसे टफ किया जा रहा है। तो ये इसे हम टफ नहीं कहेंगे, क्यों नहीं कहेंगे, ये इजी टू मॉडरेट है, सिर्फ और सिर्फ इसीलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा फॉर्म है और बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए एक लेवल का एग्ज़ाम दिया जा रहा है। और देखिए जब भी कोई एग्ज़ाम दिए जाए तो कोई फ्री में तो जॉब देता नहीं है, हर कोई बैठा है जॉब लेने के लिए, ठीक है, इतने सारे बेरोज़गार हो गए हैं, तो इसलिए अगर आपको जॉब चाहिए है तो एक ऐसी एग्ज़ाम देके, जैसे ये हाई लेवल का एग्ज़ाम हो रहा है यहाँ पे, तो इस जब आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करके जॉब पे लगेंगे तो आपको खुद में एक कॉन्फिडेंस आएगा कि आप एक बहुत अच्छे एग्ज़ाम देकर पास होकर फिर जॉब पर लगे हैं। इसलिए दोस्तों लगे रहिए, बिल्कुल भी रुकने की ज़रूरत नहीं है, डीमोटिवेट होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल पॉजिटिव थिंकिंग के साथ एग्ज़ाम देने जाइए। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।